Uh, so hello everyone and I welcome you all to Saurabh Pandey UPSC YouTube channel के अंदर। If you are preparing for civil service examination, इस चैनल से ज़रूर से जुड़ें। और एक बहुत सारी क्वेरीज आ रही हैं और that are like basically जो जितनी भी क्वेरीज हैं they are related with assertion और रीजनिंग के जो क्वेश्चन हैं उनको किस तरीके से अटैम्प्ट किया जाए। Uh, क्योंकि पिछली बार अगर देखा जाए तो काफ़ी अधिक प्रश्न इस एरिया से आए थे। तो जिनको नहीं पता है assertion reasoning के प्रश्न क्या होते हैं, तो उसमें आपके दो स्टेटमेंट्स लिखे होते हैं, स्टेटमेंट वन और स्टेटमेंट टू, और इसमें आपके चार ऑप्शंस होते हैं। ठीक है, बहुत ध्यान से समझना। और मैंने अभी इसमें पीडीएफ नहीं इंक्लूड किया है, आप चाहो तो 2023 के जो पेपर है उसको डाउनलोड करके और जिन जिन क्वेश्चंस को मैं बता रहा हूँ उनको आप देख सकते हो, जो क्वेश्चंस है उसमें assertion reasoning के। तो देखो दो स्टेटमेंट्स होते हैं, एक स्टेटमेंट वन, स्टेटमेंट टू। अब सबसे अच्छी बात इसमें क्या होती है कि आपको एक चीज़ की श्योरिटी है कि इन दो में से एक स्टेटमेंट सही है। जैसे मान लो एक क्वेश्चन मैं आपको बताता हूँ, India despite having uranium deposit depends on coal for most of its electricity production, ये स्टेटमेंट वन है। दूसरा कहता है uranium enrich to the content of at least extent of at least sixty percent is required for the production of the electricity, ये स्टेटमेंट टू है। अब हमें एक बात जो पता है, like we all are aware about it, कि जिस तरीके से क्वेश्चन का पैटर्न है, मतलब assertion reasoning का, उसमें क्या एक चीज़ फिक्स है कि इन दो स्टेटमेंट, मतलब स्टेटमेंट वन या स्टेटमेंट टू में से एक स्टेटमेंट सही है। तो सबसे पहले आपको ये देखना है, सबसे पहले जो है आपको ये चीज़ देखनी है कि अगर दोनों ही स्टेटमेंट में से किसी स्टेटमेंट के अंदर पर्टिकुलर फैक्ट मेंशन्ड है, जैसे यहाँ पे लिखा है कि uranium enrich to the extent of at least sixty percent, तो सिक्सटी परसेंट एक फैक्ट हो गया। अगर ऐसा कोई फैक्ट मेंशन है दोनों स्टेटमेंट में तो आप उस स्टेटमेंट को, अगर आप श्योर नहीं हो तो आप उसको गलत ले सकते हो। जैसे आपने गलत लिखा लिया तो आपका आंसर तुरंत निकल कर आ जाएगा कि statement one is correct but statement two is incorrect. ठीक है, दूसरी पॉसिबिलिटी जब होती है, जैसे इसमें सिक्सटी परसेंट वाले में मैंने बताया कि स्टेटमेंट वन सही है, स्टेटमेंट टू गलत है। दूसरी पॉसिबिलिटी आपकी जो होती है वो क्या है कि मान लो जिस जैसे इसमें एक स्टेटमेंट होता है कि both statement one and statement two are correct but statement two is the correct explanation for for statement one. जैसे मान लो है ना, यहाँ पे मान लो आपसे ये कहा जाता है कि पॉलिटी पढ़ने के लिए लक्ष्मीकांत की बुक अच्छी है, ठीक है, ये है तो Laxmikanth is a good book for polity, ठीक है, ऐसा कुछ लिखा, मतलब पूरा लाइन एक लिखी है कि पॉलिटी पढ़ने के लिए लक्ष्मीकांत एक अच्छी किताब है, ठीक है। तो दूसरा स्टेटमेंट है कि ज़्यादातर यूपीएससी के prelims prelims में पूछे गए पॉलिटी के क्वेश्चन इस बुक से आते हैं। तो अब इसमें अगर मान लो मैंने एक स्टेटमेंट में मैं ये बोला कि पॉलिटी के लिए जो लक्ष्मीकांत की बुक अच्छी है, दूसरा स्टेटमेंट ये दिया कि जो UPSC prelims में पूछे गए जो प्रश्न हैं वो पूछे गए प्रश्न, प्रश्न ज़्यादातर इस किताब से आता है। तो यहाँ पे स्टेटमेंट वन को स्टेटमेंट टू एक्सप्लेन कर रहा है। तो एक चीज़ आपको देखना है कि अगर स्टेटमेंट वन को स्टेटमेंट टू एक्सप्लेन करना तो आपको सिर्फ बीच में बिकॉज लगा के सोचना है। तो यहाँ पे अगर मान लो कोई फैक्ट नहीं है, कोई स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन नहीं है, आ, बहुत ही डाइवर्सिफाइड स्टेटमेंट टू नहीं है, तो अपने आप ही मतलब आपको चेक कौन सा करना है, स्टेटमेंट टू ही चेक करना है। अगर आपने बिकॉज लगाया और लगाने के बाद उसका एक्सप्लेनेशन आपको मिल रहा है, मतलब स्टेटमेंट वन आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है और स्टेटमेंट टू उसका आंसर दे रहा है, तो ऐसी स्थिति में आपको वो ऑप्शन देखना है कि both statement one and two are correct, correct and, and state, statement two explain statement one, ठीक है, and statement two is the correct explanation of statement one. तो ये बहुत अच्छी चीज़ है। मतलब आपको ये देखो ना, पहली स्थिति ये हो गई कि हमें ये पता है कि दोनों स्टेटमेंट से में से एक स्टेटमेंट सही है, तो कोई फैक्ट हुआ तो स्टेटमेंट को गलत किया और हमने अपने आप आंसर लिख दिया। मान लो पहला स्टेटमेंट गलत है तो दूसरा स-, मतलब उस हिसाब से आप आंसर अपना निकाल लेना। दूसरा ये आपको ध्यान में रखना है कि स्टेटमेंट वन और स्टेटमेंट टू में से बीच में बिकॉज लगा दो, जैसे मैंने पॉलिटी वाला आपको एग्जांपल दिया। अगर स्टेटमेंट वन को स्टेटमेंट टू प्रॉपर एक्सप्लेन करता है तो आप लिख दो कि ये प्रॉपर एक्सप्लेन करता है, एक्सप्लेन नहीं करता है तब आपका, तब भी आपको पता है कि अच्छा दोनों स्टेटमेंट में, अ, दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है बट एक्सप्लेन नहीं करता है, है ना। जैसे मान लो मैंने कहा कि आ, आ, ल-, कौन, अ, पॉलिटी पढ़ने के लिए लक्ष्मीकांत की किताब अच्छी है, है ना। दूसरा स्टेटमेंट है, दूसरा स्टेटमेंट है साइंस एंड टेक्नोलॉजी से बहुत क्वेश्चन आते हैं। अब मतलब ये दोनों स्टेटमेंट सही है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी से बहुत क्वेश्चन आते हैं, पॉलिटी पढ़ने के लिए लक्ष्मीकांत की किताब बढ़िया है, तो दोनों स्टेटमेंट सही हो गए, लेकिन दोनों एक दो-, मतलब स्टेटमेंट टू स्टेटमेंट वन को एक्सप्लेन नहीं कर रहा है। तो ये चीज़ आपको माइंड में रख लेना है कि अगर आप थोड़ा सा दिमाग अगर अपना बहुत ही बैलेंस करके सोचोगे तो कभी भी इनमें से मतलब दस क्वेश्चंस अगर आएंगे तो आपके आठ सही हो जाएंगे, और ये बहुत स्कोरिंग होते हैं, गलत ही नहीं हो सकता अगर आप ढंग से रीड करो, थोड़ा सा सोच के रीड करो, ठीक है। तो एक चीज़ आपको ध्यान में रखना है। अब जैसे एक ये क्वेश्चन था, marsupials are not naturally found in India, ठीक है, मार्सुपियल्स जो हैं वो इंडिया में नेचुरली फाउंड नहीं होते। Marsupial can thrive only in mountain grassland with no predators. अब यहाँ पे देखो कोई फैक्ट मेंशन नहीं है, बट यहाँ पे ओनली, ऑलवेज या बहुत ही मतलब एब्सर्ड स्टेटमेंट दिया हुआ है। अब एक तो देख कह रहा है कि marsupials are not naturally found in India, naturally भी नहीं पाई तो फैक्ट से पता है मार्सुपियल्स भारत में नहीं पाए जाते। Marsupials can thrive only in mountain grassland with no predators. अब यहाँ पे आप ये देखो कि एक चीज़ तो आप ये देख रहे हो कि अगर भारत में, अ, मार्सुपियल्स नहीं मिल रहे तो इसका रीज़न ये थोड़ी ना है कि ये सिर्फ mountain grassland with no predators, because ऐसे वेजिटेशन हमारे देश में भी है थोड़ा बहुत कई जगह पे।
तो ये रीज़न आपका नहीं हो सकता है। तो यहाँ पे स्टेटमेंट टू आपका गलत होगा। स्टेटमेंट टू में ओनली भी लॉजिक लगाओगे तो ओनली की वजह से, और नो प्रीडेटर ऐसा कुछ शब्द मेंशन्ड है, क्योंकि पूरा एक इकोसिस्टम में जानवर रहता है, ऐसा नहीं कि कहीं भी छुप के रह लेगा, ऐसे तो नहीं होता, कोई ना कोई दूसरे जीव प्रेजेंट होते हैं और उसके प्रीडेटर्स होते हैं। तो स्टेटमेंट टू गलत होगा, अपने आप answer statement one is correct and statement two is incorrect, ठीक है। तो ये चीज़ें, मतलब मैं ये कहना चाहूँगा कि ये assertion reasoning वाले प्रश्न हैं, ये बहुत हाई स्कोरिंग आपके लिए होते हैं। इसी तरीके से अगर आप जाओ, जैसे एक और बड़े बड़े स्टेट, बड़े बड़े बहुत ध्यान से पढ़ लिया करो, जैसे interest income from deposits in infrastructure investment trust distributed to their investor is exempted from tax but dividend is taxable. अब मैंने आपको जब जो ट्रिक्स वाला वीडियो है उसमें बताया कि जब भी बट जैसे शब्द जो यूज़ होते हैं, है ना, polity is a good book but, है ना, बट और फिर कुछ लिखा हुआ है, तो आप अपने आप को तैयार कर लो कि बट के बाद लिखा हुआ जो स्टेटमेंट है वो गलत हो सकता है अगर बड़ा स्टेटमेंट है तो। यहाँ पे बट के बाद अगर कोई स्टेटमेंट लिखा उसके गलत होने के चांसेस, अगर आपको नॉलेज है तो उस बेसिस में आप करेक्ट कर सकते हो। तो जैसे ये स्टेटमेंट जो मैंने अभी बोला वो गलत है, तो आपको पता अगर एक गलत निकला है तो दूसरा सही अपने आप हो जाएगा, तो आंसर तक आप रीच कर सकते हो, ठीक है। तो देखो यहाँ पे कहने का क्या मतलब है, ऐसे क्वेश्चंस को आपके आखिरी टाइम पे, मतलब जब, क्योंकि एग्जाम के लिए दो दिन ही हैं, दो दिन भी नहीं है, आज फ्राइडे सैटरडे संडे, तो इन क्वेश्चंस को थोड़ा नज़र बना के रखो। 2023 के prelims के पेपर सामने रखो, मैंने ट्रिक्स वीडियो बना रखा है उसको देखो और अप्लाई करना सीखो, और कुछ चीज़ें जो है जो रिवाइज आपने कर रखी कर लो उसको अच्छे तरीके से। मैं आपको बता रहा हूँ कि जो जो चीज़ें बताई गई हैं ना, अगर आप उनको अच्छे से फॉलो करोगे, आप लगभग 20 क्वेश्चन और एक्स्ट्रा आप लोग कर लोगे, आपके सही हो जाएंगे, एक्यूरेसी 20 क्वेश्चन की बढ़ जाएगी। तो ये assertion reasoning के क्वेश्चंस बहुत हाई स्कोरिंग होती है, लोग लोग इससे डरते हैं, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि assertion reasoning के क्वेश्चंस बहुत हाई स्कोरिंग आपके जो है होते हैं। तो अगर अगर 10 क्वेश्चंस भी आते हैं और उसमें से अगर 5-6 में भी अगर आपका जो लॉजिक हम लोग डिस्कस कर रहे हैं अगर वो लॉजिक लग जाएंगे तो आपके लिए आपके नंबर्स जो इसमें आएंगे वो पॉजिटिव ही होंगे। ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। और जो क्वेश्चंस मैंने बताए उन क्वेश्चंस को एक बार देखो, जो वीडियो ट्रिक्स वाला अपलोडेड है इन्वर्टेड कॉमा रूल और ये सब, आप में से कई उन्होंने स्टेटमेंट दिया कि सर इन्वर्टेड कॉमा रूल सब साल नहीं लगता। मैंने क्या कहा, सब साल नहीं लगता, उसमें मैंने साफ साफ शब्द मेंशन है, बट जिस साल लगता है वो सारे क्वेश्चंस में लगता है। तो आप में अगर 2-3 क्वेश्चंस आए हैं तो उस रूल को फॉलो कर लो। अगर आपका आंसर परफेक्ट है तब तो कोई बात नहीं, आता है तो ठीक है, नहीं आता तो उस रूल को डाल के देख लो, ठीक है। चांस लेना है तो रादर देन रैंडम गेसिंग आप उस रूल को फॉलो कर लो, ठीक है। तो ये चीज़ थोड़ा सा ध्यान में रखना है। assertion reasoning वाले जो है, क्योंकि 23 के पेपर आप देखना, मैंने लगा के देखे 4 क्वेश्चंस में चारों में लग गया, और उसमें जो कंडीशंस हैं उनको सुनो, लिसनिंग पावर होनी चाहिए। अगर आप सुनने को ही तैयार नहीं और आपको लगे कि मैं सारी चीज़ें मतलब अपने आप ही आ जाएंगी तो वो तो पॉसिबल नहीं है। आपको देखना ये चीज़ पड़ेगा कि यार जो भी assertion reasoning की चीज़ें हैं, मतलब सॉरी, जो जैसे इन्वर्टेड कॉमा रूल बताया उसमें मैंने कुछ कंडीशंस बताई, उन कंडीशंस को सुन के ही आपको अप्लाई जो है करना। अब ये assertion reasoning वाले क्वेश्चंस एक भी छोड़कर मत आना, ठीक है। assertion reasoning के क्वेश्चंस एक को भी छोड़कर नहीं आना। जैसे एक क्वेश्चन था, according to United Nation World Water Development Report 2022, India extract more than a quarter of the world ground water withdrawal each other. फिर यहाँ पे दूसरे स्टेटमेंट में 18% of the world population living in in its territory. अब जैसे मान लो दो, आपको ये पता है कि दो में से एक स्टेटमेंट सही है, ये भी assertion reasoning है, दो स्टेटमेंट्स दिए हुए हैं, आपको ये पता है कि एक स्टेटमेंट इनमें से सही है, ये तो फिक्स है इसमें, है ना। जब आप दो स्टेटमेंट्स में से आप because लगा, पहले तो because लगा दो बीच में, फिर रीड करो दोनों को कि अच्छा आंसर हो रहा है कि नहीं। अगर वो because का एक्सप्लेनेशन आपको प्रॉपर मिल रहा है तो उसको सही कर लो, लेकिन नहीं मिल रहा है तो फिर आपको उसको गलत, मतलब फिर आप दूसरे ऑप्शंस को एक्सप्लोर करो। अब दोनों में फैक्ट दिखा है तो जो ज़्यादा फैक्चुअल हो, ठीक है, जैसे इसमें बताया जा रहा है 18% है ना, 18% वाला पॉइंट मेंशन है, तो ये ज़्यादा फैक्चुअल है, तो आप इसको गलत लेकर चल सकते हो, भले आप कंफर्म नहीं हो, थोड़ा बहुत लॉजिक लगा के उसको गलत करके और अपने आंसर तक रीच कर जाओगे। तो देखो ये, ये चीज़ें मैंने क्या कहा, जब एक नॉलेज आप रीच कर गए हो उसके बाद ही आप इन सब चीज़ों को आ, मतलब अच्छा कर सकते हो। अगर आप मान, मान लो आपने पढ़ा ही नहीं है बिल्कुल भी, तब तो ये लॉजिक वॉजिक कुछ भी नहीं लगते हैं ना, ये लगता है ना आप सुन लिया, आप प्रैक्टिस नहीं किया, तब भी आपसे ये ये अप्लाई नहीं होगा। तो it's better कि आप जो भी चीज़ें हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं, इनको बढ़िया तरीके से प्रैक्टिस एक बार कर लो। अभी आपके पास बिल्कुल टाइम है, 2023 के पेपर को डाउनलोड करो, जो बातें बताई हैं उनको अप्लाई करो। एक ट्रिक वाला वीडियो डाला, उसमें भी मैंने सारे ये assertion reasoning के सारे क्वेश्चंस ऑलमोस्ट करके बताए हैं आपको, तो उनको आप लोग गो थ्रू करो और assertion reasoning के क्वेश्चंस को बिल्कुल भी छोड़ कर मत जाना, मैं आपको यही कहना चाहूँगा। जैसे इसमें एक और स्टेटमेंट वन था, शायद पिछले सात आठ क्वेश्चंस थे इस एरिया में, छः सात आठ जो भी है, उनमें से आप मतलब ये मानो कि अस्सी परसेंट क्वेश्चन सिर्फ लॉजिक से कर सकते हो, भले आपको नहीं आता हो तो जो मैं रूल्स आपको बता रहा हूँ उनके बेसिस पे आप कर सकते हो। One of the standard size of the national flag of India is 600 mm into 400 mm। दूसरे दूसरे में three is to two ratio दे रखा है। अब इसमें ज़्यादा फैक्चुअल एस्पेक्ट है, क्योंकि अगर आप फ्लैग देखोगे तो थ्री इज टू रेशियो आप कंपेयर कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि स्क्वायर फॉर्म में तो फ्लैग होता नहीं है। तो यहाँ six hundred M M into four hundred M M वाला फैक्ट गलत हो सकता है, ठीक है, मतलब जब आप फैक्ट्स में भी कंपेरिजन दोनों में कर, क्योंकि आपको ये चीज़ देखनी है कि दोनों एक दूसरे का एक्सप्लेनेशन नहीं है, तो मतलब इसका मतलब एक ना एक स्टेटमेंट इसमें गलत हो सकता है। अगर पॉसिबिलिटी है, दोनों में फैक्ट है, तो आप एक गलत लेने की प्रयास कर सकते हो और उसमें फिर आप चांस अगर लेना तो जो ज़्यादा फैक्चुअल है उस पर आप गलत करके अपने आंसर तक रीच कर सकते हो। देखिए ये लॉजिक है, इन लॉजिक्स के बेसिस में आपका स्कोर बहुत ऊपर चला जाएगा। जो लोग बहुत ज़्यादा स्कोर कर लेते हैं ना, जो हंड्रेड क्रॉस कर जाता है, आप ये मान ये मत सोचना कि आपसे ज़्यादा पढ़ के चले गए, बस वो इन सारे लॉजिक्स को अप्लाई करके अपने आंसर तक रीच कर जाता है। ये चीज़ हमेशा से याद रखनी है, ठीक है। ऐसी छोटी छोटी चीज़ें आपको मन के अंदर बिल्कुल रखनी है। और दूसरी चीज़ जब आप रीड करो तो इसमें देखो, अगर सपोज करो तीन स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट वन टू थ्री, अगर आपसे पूछे which of the following statement is correct, which पूछा है, शब्द आप याद रखना, गोला मार लेना उसमें, which of the following statement is correct. जब आपको विच पूछता है तो इसका मतलब कि तीनों में से कौन सा स्टेटमेंट सही है, विच की जब हम बात करते हैं। हाउ मैनी का पूछा है तो मतलब तीनों में से कितने, तो मान लो तीनों में से अगर एक कोई भी सही है तो मतलब ओनली वन आंसर होगा। तो इसको बहुत ध्यान से समझना। जैसे अगर विच शब्द मेंशनड है कि which of the following statement is correct, तो मतलब one two three one one statement सही है, वन टू सही है, वन टू थ्री सही है, इस टाइप से। अगर हाउ मैनी पूछता है तो उसमें one only, two only, all statements ऐसे कुछ लिखा होता है। तो आपको ये हाउ और विच का बहुत ध्यान रखना है, आ, नहीं तो आते हुए गलत कर दोगे, ठीक है। ये बहुत ज़रूरी है ध्यान में रखना। Saurabh Pandey C S E app जरूर से डाउनलोड करें और, अ, बहुत इंपॉर्टेंट अभी मेंस के भी कोर्सेस आएंगे, हाँ ना, तो उस ऐप के माध्यम से Saurabh Pandey U P S C dot com website के माध्यम से आप बिल्कुल उसका हिस्सा बन सकते हैं और कोर्सेस का हिस्सा आप लोग बन सकते हैं। अल्टीमेट कोर्सेज मेंस के लिए भी आएंगे, Agriculture optional के लिए आप जुड़ सकते हैं। अगर आप Agriculture optional लेना चाहते हैं तो भी आप मुझसे जुड़ सकते हैं। कोई क्वेरी है तो आप नंबर, अ, एक नोट कर लो, ठीक है, उस नंबर पर आप मुझे रीच कर सकते हैं। अ, जो नंबर है नंबर आप नोट कर लो, दैट इज़, अम, अ, नंबर आप लिखो nine zero five seven nine two one six four nine, ठीक है, nine zero five seven nine two one six four nine. इस पर आपको व्हाट्सअप मैसेज करना है, ठीक है, nine zero five seven nine two one six four nine. कोई भी क्वेरी है, कोई भी, हाँ, मतलब आपको कंसर्न है तो आप मुझे रीच कर सकते हो। मैसेज आप करना, मैं आपको खुद कॉल कर लूँगा अगर अर्जेंसी है तो। आप अर्जेंसी बिल्कुल मेंशन कर सकते हो, ठीक है। Again I am repeating nine zero five seven nine two one six four nine. दो हज़ार पच्चीस के लिए मैंने बुक सीरीज़ लॉन्च की है Current affairs के प्लस कोर्सेज जो है, जैसे prelims और मेंस के जो Current affairs हैं, क्योंकि Current affairs में मेरी अच्छी खासी एक्सपर्टीज़ है, तो Current affairs के जो भी आस्पेक्ट है वो भी अच्छे तरीके से prelims और मेंस आस्पेक्ट को कवर किया जा रहा है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करें। Thank you everyone, thank you.